एवरीवन, कैसे हो आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे, मैं भी ठीक हूँ। और अभी मैं ये कमेंट सेक्शन वाला जो वीडियो है, कमेंट सेक्शन वाला, वो बना रही हूँ, आप लोगों की कमेंट्स पढ़ने वाली हूँ। तो आज जो है वो कमेंट्स बहुत सारे हैं, हो सकता है कि दो पार्ट्स में वीडियो आए, तो आप पूरा प्रॉपर देख लीजिएगा वीडियोस को। और जिन लोगों को मुझसे शिकायत रहती है कि मैं कमेंट्स नहीं पढ़ पाती, तो वो प्लीज़ कम्युनिटी पर लिख दिया कीजिए। वीडियो में कई बार नहीं हो पाता क्योंकि 80-80, 90-90 कमेंट्स एक वीडियो पे होते हैं और डेली मैं दो से तीन वीडियोस पोस्ट करती हूँ, तो कहीं ना कहीं जो सुबह वीडियो डलती है वो रात तक उनके कमेंट नीचे दब जाते हैं, इस वजह से नहीं पढ़ पाती मैं। मतलब पढ़ लेती हूँ पर उतना प्रॉपर लिख नहीं पाती हूँ उसके ऊपर कुछ भी। तो स्टार्टिंग में जो लास्ट वाली जो वीडियो होती है रोज़ की, उसके कमेंट्स मैं ज़्यादातर पूरे प्रॉपर आंसर के साथ दे देती हूँ। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करती हूँ। रेड्स करके एक आईडी है, उन्होंने लिखा है ये कैसे कैसे लोग से चैनल सब्सक्राइब करवा रही है, सब्जी वाले, फ्रूट वाले, ठेले वाले, एसेट्रा सब लोगों से। इस बीटेक लेडी को सम, कोई समझाता नहीं है कि ये लोकल है, अपने घर के एक एक चीज़ चैनल पर बताती है। ये जिसने जिनसे ये सब्सक्राइब करवाएगी वो लोग भी और उनके कैसे कैसे दोस्त भी देखेंगे। कितना रिस्की है ये सब, ये हरकतें भी कैसे कैसे करती है, तो लोगों को गलत इशारा भी मिल सकता है। रेट्स जी, मैंने आपका कमेंट ऑलरेडी पढ़ लिया था पहले ही, और आज की वीडियो में मैंने इसको पूरा ही कवर अप किया है और अपनी तरफ से पूरा बेस्ट देने का, अपनी तरफ से पूरा अच्छे से समझाने का कोशिश किया है, क्योंकि ये पैसों से रिलेटेड भी चीज़ें सारी की सारी शेयर कर देती है। मेरे अकाउंट में इतना पैसा है, मेरे घर में इतना पैसा है, मैं इतना पैसा यहाँ रख के बैठी हूँ, या फिर मेरे घर में ये हो रहा है वो हो रहा है। ए टू जेड कहानी इसके कमेंट मतलब पूरा चैनल पे रखी होती है। तो जो सब्जी वालों, ठेले वालों को ये सब्सक्राइब करा रही है, कल को मान लो उन्होंने उनकी नीयत बिगड़ जाए और ये कुछ मुसीबत में फट जाए, तब ये आकर यूट्यूब वालों को बोलेगी कि यूट्यूब की वजह से मेरी लाइफ में ये ये चीज़ें हो गई है ना, तो तब ये हो जाएगा। तो गाइज़ अगर मेरी आवाज़ थोड़ी सी ऊपर नीचे लग रही हो तो थोड़ा समझ जाइएगा, अभी मेरा थोड़ा सा डाउन हो गया आवाज़। तो चलिए अगले कमेंट में आते हैं। रोहिणी शर्मा जी का है, वो रोज़ रोज़ नए ढाबे पे जाती है और वहाँ के लोगों से अपना चैनल सब्सक्राइब करवाती है, इसलिए इसके सब्सक्राइबर बड़े हैं, वेरी चालाक गधी। तो देखिए कभी कभी सब्सक्राइबर्स इस तरीके से जो बढ़ते हैं ना, वो नुकसानदेह भी हो जाते हैं इंसान के लिए। हर क्रिएटर को अपनी लिमिट्स में रहकर ही काम करना चाहिए। सौरभ जोशी इतने बड़े क्रिएटर हैं, उनकी हिम्मत नहीं होती कि वो लोकल लोगों से हाथ पैर मतलब मार के और उनके चैनल्स पे बोल दे कि सब्सक्राइब कर लो। वो लड़का होके इतना मतलब नहीं करता, लेकिन ये लड़की होकर इतना सब कर रही है, मुझे समझ में नहीं आता कि चाहती क्या है। अगला कमेंट है अंजलि जी का। इन्होंने लिखा, आज पैसे के चक्कर में ही, पैसे के चक्कर में ही है, बाद में आगे जाकर पाँच साल बाद पता चलेगा इसका नतीजा कि क्या हो रहा है इसके साथ। सही कह रहे हो आपकी, अभी तो इसकी चलो उम्र जो है वो है, लेकिन आगे फ्यूचर जैसे जैसे बढ़ेगा वैसे वैसे इसको और प्रॉब्लम्स होंगी। इसके ना आगे कोई है ना पीछे कोई है, इसको समझ में नहीं आ रहा है कि इसका फ्यूचर क्या होने वाला है। और जिस बच्चे को ये पाल रही है, बड़ा कर रही है, वो बच्चा अभी से इसको मारता पीटता, गाली देता, हर तरीके की गंदी हरकतें करता है वो बच्चा, और ये उसको खुद बिगाड़ रही है। आज ये बोलती है कि मैं बच्चे को खिलौनों वाली गली में ही नहीं ले जाऊंगी। मतलब ये कौन सी बात हुई कि बच्चे को बाहर निकालूंगी ही नहीं, बाज़ार ही नहीं ले जाऊंगी, ये कोई बात हुई? मुझे नहीं लगता ये कोई बात हुई। बच्चे को अपनी औकात में रहकर चीज़ों को अगर करो तो बच्चा कभी नहीं बिगड़ता। और बच्चे को अपनी औकात पता होनी चाहिए कि हमारे माँ बाप की औकात कितनी है और कितने की चीज़ हम अफोर्ड कर सकते हैं, कितने की नहीं कर सकते हैं। ठीक है, तो हर बच्चे को ये लिमिट पता होती है और उस हिसाब से ही चलना चाहिए। अंजलि जी का दूसरा कमेंट है, इसने मुझे ब्लॉक कर रखा है, अब कोई सच बोलता है तो कड़वा लगेगा ही। अब इसको कितना ही समझा दो, कितना ही बोल लो, ये जानबूझकर कर रही है ताकि डॉलर छपे, चाहे इज्जत बेशक नीलाम हो जाए। अंजलि जी, मैं आपसे एक ही बात पूछूंगी कि आप एक बात बताओ, इसने आज तक जितनी भी चीज़ें यूट्यूब पे डाली हैं सारी तो इज्जत से रिलेटेड ही डाली हैं, सारा कुछ तो इज्जत बेच के ही कमाया है इसने। आपको क्या लगता है डेढ़ लाख सब्सक्राइबर इसकी मेहनत हार्डवर्क की है? नहीं, ये बेइज्जत हो हो के इसने कमाए हैं। तो अंजलि जी का फिर से तीसरा कमेंट है, एक औरत होकर ही एक बच्चा और घर नहीं संभाला जाता, क्या ही औरत है। सही बात है यार, जो सिंगल पेरेंट्स, पारस ठकराल को देख लो, उसके तो उसको तो ये ज्ञान देने भी गई थी। अंकुश को देख लो, है ना, अंकुश को तो चलो बच्चा नहीं है अभी उसके पास, लेकिन उसकी प्रीतों के पास तो बच्चा है ना, वो तो पाल रही है ना। अभी पारस को देख लो, वो बच्चा नहीं पाल रहा क्या? वो अपना बच्चा किसी पड़ोसी के घर में भेज रहा है रोटी खाने के लिए या कुछ भी करने के लिए। देखो, जिसको होता है ना अपने बच्चे का केयर, वो अपने आप संभाल लेता है। आगे अगला कमेंट है सोनी जी का, वो पागल है, हर टाइम बाहर का खाना गॉड कैसे गॉड कैसी लेडी है, छोटा सा बच्चा भी डेली बाहर का खाना, हम अगर कुछ बोलते हैं तो अच्छे के लिए तो बुरे, हम बुरे हैं, अपने आप को महान समझती है ये लेडी। आपने सही बोला कि अगर हम कुछ बोलते हैं तो हम बुरे हो जाते हैं। आजकल भी मेरे पास भी पता है, आज एक पता नहीं पी से कोई आईडी थी, पारस करके कुछ था नाम उसका, वो बंदा आके मुझे बोल रहा है कि आपको क्या जलन है, आपको क्या दिक्कत हो रही है, आप सिंगल पेरेंट्स के ऊपर इस तरीके के reaction क्यों दे रहे हो, हैं वो वीडियो है, आपको इतना सा तरस भी नहीं आता कि वो वीडियो है। भाई मैं उनसे ये बोलना चाहूँगी कि मेरी वजह से कोई ना वो वीडियो है, मेरी मेरी वजह से है वो, तो उसकी किस्मत में भगवान ने लिखा हुआ था, तो भगवान ने जो किया वो भगवान से जाके बात करो ना आप, इसमें मैं क्या करूँगी। मैं तो उसको बोल रही हूँ कि अगर तुझे सच में किसी से प्यार हो गया तो जाके शादी कर ले, मैं तेरा पूरा सपोर्ट करूँगी। मैं तो बल्कि बोल रही हूँ ये बात, हिम्मत तो करे कि वो हाँ मुझे शादी करनी है या फिर कुछ ऐसा उसकी लाइफ में सच में है। कि मैं सिर्फ, मेरा कहना सिर्फ ये है कि गंद ना मचाओ और सोशल मीडिया पे लोगों को गलत चीज़ों के लिए भड़काना बंद कर दो, है ना। जैसे कि ये कि खाना मत बनाओ, हर औरत को क्या सलाह दे रही है कि खाना मत बनाओ, अपने बच्चे को लो ढाबों पे, ठेके के सामने वाले ढाबों पे बैठ के खा लो जाके, और अपना ऐसी विक्की जैसी गाड़ी ले लो, बाइक ले लो, और सारा दिन कुत्ते की तरह आवारा हिसार नापते फिरो। हिसार नापने के लिए या अपना सिटी नापने के लिए औरतें बनी है, या अपने घर को देखने संभालने, बच्चों को संभालने के लिए, अपने परिवार को संभालने के लिए औरतों का होना चाहिए। आपने जिसने भी मुझे ये कमेंट लिखा है ना, आप मुझे ज़रा बताइएगा इसके बारे में कि क्या आपके घर की औरतें भी सारा दिन आपकी गाड़ी या स्कूटी या बाइक लेके अपने एरिया को नापती फिरती घूमती है। आप मुझे प्लीज़ बताइएगा, क्योंकि मुझे आपके कमेंट्स पढ़कर तो यही फील आया कि आपके घर के ख़ानदान के जो औरतें हैं वो सब ऐसी की ऐसी ही हैं। ठीक है, तो अभी इसकी अगले कमेंट पे आते हैं। अंजलि जी का फिर से कमेंट है, इसकी एज इस नवंबर में चौंतीस की हो जाएगी। ये cyclone जब इसकी शादी हुई थी तो ये सत्ताईस में, और इसका पति मतलब पति डेथ हुआ था तब ये तीस में थी। तो एज भी झूठ बोलती है। अगर इसकी एज इकतीस है, इकतीस है तो आधार कार्ड और मार्कशीट दिखा दे, कुछ भी दिखा दे। <laughs> आप क्या करोगे अंजलि जी इसकी मार्कशीट या आधार कार्ड देख के भी? अगर ये चालीस साल की भी होगी तो हमने कौन सा इसके घर में अपने घर का कोई भी आना है, छोड़ो, हमें क्या लेना है इस चीज़ से। तो इन्होंने, मधु जी ने इनको रिप्लाई किया है, बॉडी से पता चलता है जी। तो अंजलि जी ने फिर से लिखा है, जी बहन मेरी एज ट्वेंटी नाइन रनिंग है और मेरे दो बच्चे हैं और हस्बैंड की जॉब ऐसी है, सारा काम होता है, यहाँ तक कि बाहर का काम भी लगभग मैं ही करती हूँ, पति होते हुए भी सब कुछ। तो करते हैं यार, लोग सब करते हैं, कोई इसमें बड़ी बात नहीं है। पति के होने से ये नहीं होता है कि काम नहीं करना पड़ेगा या आपको कुछ नहीं जिम्मेवारी होगी, सबको काम होता है। जो लोग आर्मी में जॉब करते हैं, क्या वो औरतें अपने बच्चों को नहीं पालती? आर्मी वाले तो बेचारे घर भी कब कब कम कम ही आते हैं, बहुत ज़्यादा मैंने तो नहीं देखा कि कोई अपनी बीवी के पल्ले के साथ बंध के बैठा हो, कोई भी नहीं बैठता आज के टाइम में। आज के टाइम में कंपटीशन और महंगाई इतनी है कि इंसान को काम धंधा सब कुछ अपनी अपनी जगह करना होता है, ठीक है। और मिडिल क्लास फैमिली का बंदा कभी ये बाहर के खाने को इतना ज़्यादा अफोर्ड नहीं कर सकता कि रोज़ डेली बाहर का लाए और इतना खाना वेस्ट करे जितना ये लोग कर रहे हैं। मिडिल क्लास कभी नहीं कर सकता ये चीज़। तो मधु जी ने लिखा, डियर ये अलग ही चीज़ पैदा हुई है, सर सारा दिन आवारा घूमती है, खाना नहीं बनाती, ना कपड़े धोती है। हाँ यार, कपड़े तो मुझे समझ में नहीं आ रहा है कैसे धो, मतलब पहनती है, क्या करती है, कुछ नहीं पता लग रहा। जो बंदा आज के वीडियो में शायद कह रही थी बच्चे के कपड़े पाँच दिन चल जाते हैं, स्कूल की ड्रेस पाँच दिन नहीं चलती, ऐसे कुछ बोल रही थी। तो मैंने आज इसको घर के कपड़ों में भेज रही हूँ स्कूल, ऐसा कुछ बोल रही थी ना। तो मेरे को समझ नहीं आता कि बच्चों के तो मेरे ख्याल से एक वीक के लिए दो दो तीन तीन ड्रेसेस होती हैं, या दो तो होती हैं कि बंदा एक दिन पहन के गया तो उनकी मम्मियाँ धोती हैं तो अगले दिन वो दूसरी पहनता है, फिर तीसरी दिन दूसरी पहनता है, ऐसे करके पहनते हैं एक दिन बदल बदल के। क्योंकि छोटे बच्चे तो गंदे भी बहुत करते हैं कपड़े धोते ही, मतलब धोए हुए कपड़ों को बहुत गंदा करते हैं, मैंने सुना है। उसके बाद अगला कमेंट भी अंजलि जी का है, इन्होंने लिखा है, वो पागल बोलती है कि दूध की धुली हुई हूँ, गुलाब जल के जैसी शुद्ध है, तो ऐसी हरकतें करेगी कि प्यार लाया कपड़े, बेटे को प्यार ने ये दिलाया, ऐसी हरकतें करेगी तो लोग तो लोग तो बोलेंगे ही। फिर इन्होंने फिर आगे लिखा है कि सुना भी नहीं जाता, प्यार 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 सुन सुन के कान बोर हो गए हैं, कितने दिन चला पाएगी ये कंटेंट, कभी तो ये झूठ पकड़ा जाएगा, हमेशा झूठ सामने आते हैं। तो झूठ तो देखो पकड़ा ही जाएगा, झूठ इसका झूठ नहीं रुकने वाला है। आप लोग मेरे से लिखवा के ले लो ये चीज़ कि झूठ नहीं रुकेगा। उसके बाद है नीरू जी का कमेंट, इन्होंने लिखा है इन्होंने लिखा है पहली बात तो ये इसका वाईफाई वाला दो दिन के अंदर आ जाता है, फरारी वाला क्यों नहीं आ रहा। वाईफाई से लोगों को पागल बनाना होता है, पैसे कमाने होते हैं, सब्जियां कभी नहीं खरीदती थी। एक बात ससुराल लिए, ससुराल इसलिए नहीं रुकती, वापस को घर को खाना पड़ेगा, रोज़ रोज़ नए नए ढाबे वाले और रेडी वाले अपना चैनल सब्सक्राइब करवाने जाती है। अशोक देखी मैडम की सत्रह हज़ार वाले से नीचे का ट्रेडमिल भी पसंद नहीं आ रहा है। जोकर का सिलेंडर भरवाते वक्त रोते हैं। मेरे पास पैसे नहीं हैं, गिरी हुई औरत कभी ज़िंदगी में नहीं देखी, वरना देख सकता कोई। आपने सही बोला कि मतलब इसके शौक़ जो हैं वो बहुत बड़े बड़े हैं। I think आपने शौक़ लिखना होगा, अशोक लिख दिया उसमें। तो आपने सही बात बोली कि शौक़ तो इतने बड़े बड़े हैं, ट्रेडमिल भी इसको सत्रह हज़ार वाले से नीचे का पसंद नहीं है। और रोज़ नए नए ढाबों पे इसीलिए जाती है ताकि चैनल सब्सक्राइब हो सके। पूरी हिसार की क्वीन बनना है मैडम को। और साथ में ससुराल में इसलिए नहीं रुकती, वहाँ पे घर का खाना पड़ेगा। लेकिन ये तो आवारा है, इसको घर में टिकना नहीं आता तो खाना तो दूर की बात है। उसके बाद ब्राह्मीण क्रिएटर्स करके एक आईडी है, ये भी बहुत पुरानी का आईडी है मेरे पास, मतलब पर्सन है ये मेरे पास। तो इन्होंने लिखा है बीटेक पास कोई बताए, शुगर पेशेंट को फ्रूट दिया जाता है, केवल कुछ fruits like mango and banana avoid करना होता है, वो भी जब शुगर ज़्यादा हो। तो मैं ये बोलूँगी कि जो इंसान अपनी माँ को, मतलब आप सोचो यूरिन इन्फेक्शन था उनको, तो वो बिना पानी के कैसे रह रही हैं, मुझे वो नहीं समझ में आ रहा। तो आप फ्रूट्स वाली बात तो मतलब दूर की हो गई, आप ये सोचो कि पानी पानी तो एक ऐसा होता है कि बीमार छोड़ो, नॉर्मल इंसान की भी ज़रूरत होती है पानी, वो नहीं है इनके पास। और ये गधों वाला दिमाग ही रखती है, इसीलिए इसको लोग शायद गधी भी बोलते हैं, पर मैं नहीं बोलती, वो मेरा बड़प्पन मान लीजिए इसमें तो। उसके बाद इन्हीं का दूसरा कमेंट है ब्राह्मीण जी का, उस बीटेक पास को कोई बताएगा। अच्छा दो बार लिखा है क्या आपने? नहीं, शुगर पेशेंट को फ्रूट्स दिलाए जा सकते हैं, कुछ फ्रूट्स लाइक मैंगो बनाना ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं लेना होता। ये लोग काफ़ी, ये लोग कितना सेल्फिश है, इनके फादर भाई एंड खुद ये किसी को मदर की डाइट मतलब नहीं है। मतलब होता तो ये यहाँ पे कोई ना होती, हमारे साथ गंदगी कोई ना परोस रही होती, हम आज रोक कोई ना रहे होते इसको। तो तीसरा कमेंट इनका है, वल्गुलर कमेंट्स को कमेंट सेक्शन में रखती है। हाँ वो रखती है। ममता जी का कमेंट है नेक्स्ट, उन्होंने लिखा है इसकी तो शक्ल देखकर ही गुस्सा आता है, सारा दिन आवारा घूमती है, माँ बिना पानी के घर में बीमार पड़ी है, ये तो बाहर ठूस लेती है और माँ का क्या, माँ का कुछ नहीं, माँ को सिर्फ ऐसे ही पैक करा के रोज़ डेली ले आया जाता है खाना बाहर का। और कुछ दिनों में आपको सुनने को मिलेगा कि मेरी माँ बहुत ज़्यादा बीमार है, बहुत ज़्यादा ये हो गया, प्लीज़ आप लोग दुआ कीजिए मेरी माँ के लिए, यही सुनने को हमने मिलने वाला है। उसके बाद जाट वाली आईडी, इन्होंने लिखा है गधी के लिए कमेंट है कि अपनी मनोज शक्ल लेकर चली जाए वाईटी से। तो ये सपना कभी पूरा नहीं होने वाला आपका, क्योंकि वो कभी नहीं जाने वाली, उसने पूरा महल खड़ा करना है यहाँ से, तो कैसे चली जाएगी, है ना। अब तो बल्कि उसने ठेले वालों को भी सब्सक्राइब कराना शुरू कर दिया है, तो वो अपने चैनल को बढ़ा रही है और आप बोल रहे हो चली जाए, ऐसा हो नहीं सकता।
बाद नेक्स्ट कमेंट पे आते हैं। मीनू जी ने लिखा, समझ गए जी, cyclone लाइलाज है। आगे मधु जी ने लिखा है इसी में हाँ जी समझ गए जी, बिल्कुल समझ गए। सही में लाइलाज तो है यार, बहुत ज़्यादा। अपर्णा शर्मा जी हंस के दिखा रही हैं। उसके बाद मेकअप लवर सोनम करके आईडी है, उन्होंने लिखा इकतीस की एज में इसको निब्बा निब्बी वाला प्यार का भूत सवार है। आ, निब्बा निब्बी भी ऐसे हरकत नहीं करते, बिल्कुल सही बोला आपने। पिंटू जी ने लिखा बुढ़ी मेंटल चौंतीस की है गदी। कामिनी जी ने लिखा है अपनी गलती ठीक करे, वो पैंतीस साल की है, नाइनटीन नाइन नाइनटीन नाइन्टी टू का भाई है। इसी को मदर ने बहुत स्टार्टिंग में बताया था, किसी ने बताया था कि एज में सन्नी से बड़ी थी, स्टार्टिंग में ही इसकी सारी पोल पट्टी खुलने लग गई थी। बस इतना स्किप सड़क पर लाना है, इतना स्किप सड़क पर लाना है। अब अकेले बच्चे को अच्छे से फैमिली में रख कर पाले, नहीं पाल सकती कामिनी जी, आप गलत हो यहाँ पर, नहीं पालेगी वो बच्चे को पालना, मतलब वो तो बच्चे को ही बोझ समझ के बैठी है और उसको दूसरा बच्चा चाहिए, आप सोचो, है ना। मधु जी ने लिखा है सनी से चार साल बड़ी है कन्नी, इसके रिश्तेदार ने बताया था कमेंट करके। अरे यार छोड़ो, हमें एज से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन मैं ये बोलूँगी कि जो इंसान इतना बड़ा होकर भी, मतलब इतना ऊपर, आधी उम्र तो एक तरीके से तीस चालीस साल की होकर ही निकल गई, तो इसने क्या किया अपनी लाइफ में? अपने बच्चे को, एक छोटे से बच्चे को नहीं संभाल पा रही, सोचो उसको रोटी नहीं दे रही, जो कि सबसे बड़ी ज़रूरत रोटी कपड़ा पानी होता है, ये उसको तीनों चीज़ें नहीं दे रही, तो सोचो आप इसके हाल बुरे हैं। मधु जी ने लिखा है उस, उस उसके प्यार को ठिकाने लगाओ, तो मेकअप लवर सोनम जी हंस रही हैं। तो देखिए प्यार को ठिकाने क्या ही लगाएं, प्यार होगा भी, होना भी तो चाहिए ना ठिकाने लगाने के लिए, क्या ही ठिकाने लगाएगा कोई उस सब्सक्राइबर सर को जो ठेले पे आते हैं, रिक्शे पे आते हैं, और आजकल तो उनके साथ बातचीत करते करते इसको सारे ठेले वाले ही पसंद आ रहे हैं, उन्हीं के साथ इसकी सारी चल रही है। और अब आप इसके चेहरे पे खुशी देख रहे हो, हर वीडियो में कह रही है आपको दिख रहा है मैं कितनी खुश हूँ, मैं कितनी खुश हूँ। यार ऐसी कौन सी खुशी, मेरे को समझ में नहीं आ रही कि कौन सी खुशी हो रही है इसको। मतलब ठेले वाले को सब्सक्राइब करा के इसको खुशी हो रही है। सोच वाली बात, सोचने वाली बात है कि भैया तुम क्या बोल रहे हो और क्या लिख रहे हो और क्या दिखा रहे हो, है ना। तो बस यही था आज के कमेंट सेक्शन वाला वीडियो। मैंने थोड़ा लंबा वीडियो बना दिया, लेकिन आज सारे कमेंट कवर कर दिए और अब नई कम्युनिटी डाल दूंगी, इसी वीडियो के साथ में डाल दूंगी, तो आप लोग नए कमेंट्स कर दीजिएगा वहाँ पर जाकर, जो भी आपको लिखना हो वो चीज़ें। और इस वीडियो को एंड करती हूँ। उम्मीद करूँगी कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। reaction video बहुत जल्द आएगा तो सब्सक्राइब ज़रूर करना। मैं मिलती हूँ अगले वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।